Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम CLASS-10 का एक्सरसाइज 3.4 का क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट पार्ट करेंगे। क्वेश्चन है हमारा, form the pair of linear equation in the following problem and find their solution by the elimination method. यहाँ पर जो हमें प्रॉब्लम्स गिवन है इनकी हमें LINEAR EQUATION बनानी है पहले, फिर उसको जो है सॉल्व करना है। अगर वो एलिमिनेशन मेथड से हो सकता है तो एलिमिनेशन से, नहीं तो सब्स्टिट्यूशन से, या फिर हम किसी भी मेथड से कर सकते हैं। तो if we add 1 to the numerator and subtract 1 from the denominator, a fraction reduces to 1। Question में बोला है कि अगर हम न्यूमरेटर में 1 ऐड कर दें और डिनोमिनेटर में 1 सब्ट्रैक्ट कर दें तो हमारा जो फ्रैक्शन है ना वो 1 बन जाता है। It becomes 1 upon two if we add only 1 to the denominator. और अगर हम उसमें ओनली 1 ऐड करें डिनोमिनेटर में तो फ्रैक्शन बन जाएगा हमारा 1 अपॉन टू। तो व्हाट इज द फ्रैक्शन, हमें फ्रैक्शन बताना है। सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं न्यूमरेटर को एक्स और डिनोमिनेटर को वाई। फ्रैक्शन की ऊपर वाली वैल्यू को हम न्यूमरेटर बोलते हैं, नीचे वाली वैल्यू को हम डिनोमिनेटर बोलते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला है कि हमारा ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है। क्वेश्चन में बोला है अगर हम ऐड कर दें न्यूमरेटर में, तो यहाँ पर हम ऐड कर देते हैं न्यूमरेटर में और सब्ट्रैक्ट कर दें 1 डिनोमिनेटर में, तो हमारा फ्रैक्शन बन जाएगा 1। तो इस तरह से कुछ ये क्वेश्चन बनी है। अब इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। दोनों को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। यहाँ पर 1 है और जब उसके नीचे कुछ नहीं है तो क्या है 1 है। दोनों को हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाता है x plus one equal to y minus one. इस वाई को हम इस तरफ ले आएंगे तो हो जाएगा x minus y equal to minus one और ये इधर आके हो गया माइनस वन। देन क्या हो गया x minus y equal to minus two. ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसके बाद हम सेकंड केस ले लेते हैं अपना, कि सेकंड केस में क्या कह रहा है। सेकंड केस में क्या कह रहा है समझ लेते हैं। पहले हम लिख लेते हैं हमारा न्यूमरेटर एक्स है और डिनोमिनेटर वाई है। It becomes 1 upon two if we add only 1 to the denominator. Question में बोला है कि अगर हम सिर्फ डिनोमिनेटर में 1 प्लस करें तो जो हमारा फ्रैक्शन है वो ये बन जाएगा। यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा two x equal to y plus one. Y को इधर भेज देंगे तो हो गया two x, two x minus y equal to one. ये मेरी बन गई सेकेंड इक्वेशन। अब यहाँ पर हम एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करेंगे और इसमें से एक्स और वाई को फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर देखो ये हमारा वेरिएबल जो है सेम है, तो मुझे यहाँ पर कुछ भी मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा मैं लिख सकती हूँ subtract equation first by second. यहाँ पर मैंने सीधा सीधा लिख लिया subtract equation first by second. Equation first को मैं सेकंड से माइनस करूंगी तो हो गया two x minus y equal to one. ये मेरी सेकंड इक्वेशन है। फर्स्ट इक्वेशन है मेरी x minus y equal to minus two.
सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर माइनस का साइन आ जाएगा, यहाँ पर माइनस है तो प्लस आ जाएगा, यहाँ पर माइनस है तो प्लस आ जाएगा। अब देखो प्लस वाई और माइनस वाई मेरे हो जाते हैं कैंसिल। देन टू एक्स में से अगर मैं एक एक्स को माइनस करती हूँ तो आ जाता है मेरा एक्स, और ये प्लस है, ये भी प्लस है, तो वन और टू कितने हो गए? थ्री। यहाँ से मुझे सिंपली एक्स की वैल्यू मिल गई कि एक्स मेरा कितना आया, तीन आया। देन अब हम क्या करेंगे, इस एक्स की वैल्यू को पुट कर सकते हैं किसी भी इक्वेशन में से, इसमें या फिर इसमें, किसी में भी कर लेंगे। तो मैं लिख देती हूँ put the value of x in equation first. यहाँ पर मैं फर्स्ट इक्वेशन में अपनी एक्स की वैल्यू को पुट कर लूँगी। इक्वेशन है मेरी x minus y equal to minus two. यहाँ पर लिख देंगे three minus y equal to minus two. ये हो गया माइनस वाई, इस थ्री को हम इस तरह भेजेंगे तो माइनस टू और माइनस थ्री कितना हो जाता है, माइनस फाइव। तो यहाँ पर माइनस वाई था, माइनस से माइनस कैंसिल, तो मेरा वाई क्या निकल के आ गया, फाइव। यहाँ पर हमारा वाई निकल गया फाइव। तो यहाँ पर हमारे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों की वैल्यू आ गई। तो न्यूमरेटर हो गया हमारा थ्री और डिनोमिनेटर हो गया हमारा फाइव। फ्रैक्शन क्या बना हमारा, फ्रैक्शन बन गया हमारा थ्री अपॉन में फाइव। इस तरह से प्रॉपर आंसर लिखने से हमें मार्क्स पूरे मिलते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन क्लियर हो गया हो, वीडियो समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स में शेयर करें। Thanks for watching.